प्रेंस नमस्कार इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि मार्केट नीचे आने का कारण किया है वाई मार्केट इस गोईंग डाउन और इसका कुछ डेटा पॉइंट के साथ मैं आपको समझाने के लिए कोशिस करूँगा आपको समझ में आएगा कि हां भाई मार्केट डाउन कैसे हो रहा है किसलिए हो रहा है मार्केट का जो क्रास है वो कियों हो रहा है हर रोज मार्केट आप देख रहे थे पिछले 5-6 सेशन में 5-6 देज में मार्केट बहुत नीचे आया 20% करीब नीचे आया और कोई-कोई स्टॉक है जो करीब 52% 55% की करीब नीचे आ चुका है तो आपको जरूर यह पता होना चाहिए कि स्टॉक मार्केट में जब भी भी कोई मंदा आता है तो आपको यह इसका उपोचुनिटी जरूर उठाना चाहिए तो देखे, market क्यों नीचे जा रहा है, market क्यों नीचे आ रहा है, down क्यों है, आप यहाँ पर देख सकते हो कि FII data, मैं आपके सामने present करने की कोशिस कर रहा हूँ, FII यानि foreign institutional investors का जो buy and sell है, आप देख सकते हो लागातार इन्होंने यहाँ पर sale किया है, यहाँ आप देख सकते हो quantity, 3,751 करोर, 24th January को इन्होंने sell किया है, फिर अगर हम लोग आते हैं उसके पहले Friday को, 21st January का, वहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी FII ने काफी जादा selling यहाँ पर भी किया है, उसके बाद अगर हम लोग देखे, Thursday को, 20 January को, यहाँ पर देखिए, FII का जो data है, काफी जादा यहाँ पर selling वाता, 4,679 करोर का selling FII ने किया है, तो आप यहाँ से समझ सकते हो, फिर अगर हम लोग देखे, 19 January का data, यहाँ पर देखे, FII ने selling किया है, 2,704,000 करोर का यहाँ प उसके पहले भी देखे, 18 January को, इतना बड़ा बड़ा amount का, जो stock selling, quantity यहाँ पर sell हुआ है, FII ने selling किया है, 1,254,000 करोर से भी जादा selling, मतलब यहाँ पर लगातार, 5,6,7 days में, जो selling करते आया है, FII ने, उसका quantity, जो total अगर हम लोग calculate करे, 12,000 करोर से भी जादा selling इनों ने किया है, 12,000 करोर का selling, FII ने market से माल बेच दिया है, उसका जो effect हम लोग Indian stock market में देखने के लिए मिला है, काफी pressure है Indian stock market में, बट आज जैसे stock market में, कुछ हम लोग जरूर positive moment देखने के लिए मिला, जैसे market open हुआ, तो market बहुत pressure में था, market पहले तो down में था, फिर market आएसता recovery करकी market थोड़ा सा positive sign पर finally आया है, तो जैसे मैंने आपको बता रहा था पिछले वीडियो में, कि February तक ऐसे ही मंदा रहेगा, ऐसे ही आपको volatility देखने के लिए मिलेगा, बट हमारे जो financial budget है February में, उसके बाद हमारा जो stock market है, उस table हो जाएगा, तो आपको थोड़ा patience होने के जुरत है, और FII का अगर कभी भी selling होता है, तो market में ऐसे ही हम लोगो pressure downfall देखने के लिए मिलता है, तो hopefully आपको समझ में आ गया होगा, कि market का नीचे जाने का मुख reason किया है, मुख reason नहीं है, कि FII का जबदस्त selling बहुत ही जादा sale किया है, 12,000 करोर से भी जादा amount का sale किया ह इसलिए market में काफी जादा crash, काफी जादा downfall हम लोगों को देखने के लिए मिला है, तो ऐसे informative वीडियो के साथ मेरे चैनल के साथ बने रहे है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, क्योंकि इस स्टेप से security is related, stock market related, कोई भी informative वीडियो मेरे चैनल में आपको हर रोज म मिलता रहती है, थैंक्स पर वाचिंग, मिलते नी informative वीडियो साथ इन नेक्स वीडियो में